नमस्कार, मैं doctor Meenal Rajurkar, Art Hub India इस चैनल में मैं आपका स्वागत करती हूँ। Ek Kalakar इस सीरीज़ में हम आज बात कर रहे हैं एक ऐसे कलाकार की, एक ऐसे चित्रकार की जो भारतीय विषयों पर दो सौ से अधिक सुंदर चित्र बना चुके हैं और इनके चित्रों को देख के ही आपको भावनात्मक एवं सौंदर्य दृष्टि से ओतप्रोत लगेंगे। इनके पशु अंकन, मुद्राओं तथा प्राकृतिक पृष्ठभूमियों की चित्रांकन शैलियों को देखते हुए कुछ विद्वानों ने इनकी कलम को पर्सियन मुगल कलम कहा है तथा कुछ विद्वानों ने ईरानी मुगल कला के नाम से संबोधित किया है। तो आज आपको पता ही होगा कि मैं किन के बारे में बात कर रही हूँ। मैं बात कर रही हूँ एम ए रहमान चुगताई इनके बारे में। इनका पूरा नाम है मोहम्मद Abdul Rahman Chughtai. इनका जन्म 21 सितंबर 1897 में लाहौर में हुआ। चुगताई का जन्म मुगल कलाकार परिवार में हुआ था। उनके पूर्वज अहमद नामक मुगल शासक जहांगीर के प्रधान वास्तुशिल्पकार थे। इनके चाचा स्थानिक पारंपरिक कारीगर थे जो उर्दू भाषा के सुलेखन का यानी कैलीग्राफी और चित्रकाम करते थे। इनके ही अंतर्गत चुगताई जी ने शुरू के कला शिक्षण प्रशिक्षण लिया हुआ था। बाद में 1936 को लंदन के स्कूल ऑफ फोटो इंग्रेविंग में से इन्होंने खास तंत्र, आधुनिक तंत्र का शिक्षण लिया। लंदन से वापस आने के बाद इन्होंने स्कूल गुजरानवाला यहाँ कला शिक्षण की नौकरी की। उसके बाद मेयो स्कूल ऑफ आर्ट के क्रोमोलिथोग्राफी विभाग के ये हेड रहे और वहाँ अध्यापन भी किया। उसके बाद लाहौर के अलहामरा आर्ट इंस्टीट्यूट की इन्होंने स्थापना की। इनके पशु अंकन, मुद्राओं तथा प्राकृतिक पृष्ठभूमियों की चित्रांकन शैलियों को देखते हुए कुछ विद्वानों ने इनकी कलम को पर्सियन मुगल कलम कहा है तथा कुछ विद्वानों ने ईरानी मुगल कला के नाम से संबोधित किया है। चुगताई ने हिंदू धार्मिक, पौराणिक आख्यानों के कई चित्र बनाए, जिन्हें वे ग्रंथों में बिना पढ़े ही बनाने में विश्वास रखते थे। उनका विचार था कि अधिक पढ़कर चित्र बनाने से चित्र की चित्र को पूर्णता दे पाना कठिन हो जाता है। इनके एक चित्र की अत्यधिक आलोचना हुई थी, जिसमें कृष्ण द्वारा अर्जुन को शक्ति प्रदान करने के विषय में चित्रित किया गया था। किंतु कला आलोचकों के अनुसार भगवान कृष्ण की आकृति में उमर खय्याम का सब प्रभाव का आरोपण माना गया। चुगताई ने हिंदू धर्म के पारंपरिक विषयों के आधार पर अनेक चित्र बनाए।
उनकी शैली की विशेषता में मुख्यतः प्राकृतिक सौंदर्य, चित्र का आकर्षक संयोजन, सजीव आकृतियाँ, गतिपूर्ण व महिम बाह्य रेखांकन, छाया प्रकाश दर्शाने का प्रयास, आकर्षक मुख मुद्रा, कोमल हस्त एवं लुभावनी हस्त मुद्राएं, सुंदर आभूषण के अंकन आदि हमें उल्लेखनीय लगते हैं। उनके कुछ चित्रों में आकृतियों के अंकन पर अन्य विदेशी प्रभाव भी देखा जा सकता है, जैसे उनका चित्र विश्वामित्र इस दृष्टि से विशेष उल्लेखनीय है। इसमें अंकित राम और लक्ष्मण के मुख और केश सज्जा पर जापानी प्रभाव दिखाई पड़ता है। यद्यपि चित्र की पृष्ठभूमि में अंकित वृक्ष इत्यादि पर मुगल प्रभाव दिखाई पड़ता है। उनके अम्बापाली चित्र पर अजंता की छाप है। चुगताई के कई चित्रों में आकृतियाँ अधिक लंबी प्रतीत होती है। मुख्य रूप से आकृतियों के पैरों की लंबाई अधिक है। इस प्रकार की आकृतियों में उषा, बंसीयुक्त कृष्ण, अर्जुन को निर्देश देते कृष्ण, द्रौपदी एवं पांडव, चैतन्य की पत्नी इत्यादि हम देख सकते हैं। चुगताई के चित्रों में रंग जो है वह अत्यंत सुंदर, आकर्षक और लुभावनीय है। विद्वानों ने उन्हें रंगों का राजा तक माना है। 1920 से लेकर 1951 तक इन्होंने बहुत सारे एग्जीबिशंस किए हैं। उनमें Royal Academy of Art London, Pakistan Art Council Lahore, British Empire Welby, Lahore Museum, Punjab Fine Art Society Lahore, Indian Society of Oriental Art Calcutta आदि महत्वपूर्ण एग्जीबिशन इनके रहे हुए। चुगताई इनको मसूरी फाइन आर्ट्स के तीन बार, मतलब 1921, 1922, 1923 में तीन बार इनको पारितोषिक मिले हुए हैं। चुगताई इनको Pakistan का राष्ट्रीय चित्रकार घोषित किया गया। प्रेसिडेंट्स प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस पुरस्कार से चुगताई इनको सम्मानित किया गया। मुराका ई चुगती जो 1928 में प्रसिद्ध हुआ था, उसके लिए इन्होंने चित्र बनाए। Amal e Chughtai, Chughtai's painting, Khan Bahadur, Chughtai Indian painting, इन पुस्तकों में हम चुगताई के पेंटिंग्स को देख सकते हैं। इन्होंने जल रंगों के अतिरिक्त एचिंग पद्धति से भी चित्र बनाए। इनकी चित्र की विशेषता यह थी कि इनकी जो बाह्य रेखांकन थे वो महिम एवं गतिपूर्ण थी। अपनी कला प्रतिभा के अतिरिक्त आधुनिक चित्रकला के इतिहास में उनका महत्वपूर्ण योगदान था। अपनी कला के प्रति विशेष सजग रहने वाले चुगताई ने विशेषतः रोमांटिक स्टाइल के चित्र अधिक बनाए। बंगाल स्कूल के चित्र विधान में रोमांटिक स्टाइल प्रवेश इनके द्वारा माना गया। जुलाई में 1943 में जो पहला पाकिस्तानी स्टैम्प प्रकाशित हुआ था वो चुगताई द्वारा बनाया गया था। ऐसे महान चित्रकार का 17 जनवरी 1975 को लाहौर में निधन हुआ, लेकिन आज भी उनके चित्रों द्वारा वो हमारे दिलों में जिंदा है।
तो इस तरह हमने आज एम ए रहमान चुगताई इनके बारे में और इनकी कला के बारे में जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए कलाकार के साथ, Ek Kalakar इस सीरीज़ में। तो Art Hub India इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इस चैनल के साथ जुड़े रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
Press the bell icon to get our new videos.